हर हर महादेव नमह पार्वती पते माता अन्न पुर्णा की गंगा मैया की इस अईत्यासिक आयोजन में उपस्तित उत्तर प्रदेश की राजपाल स्रिमती आनंदी बेन पटेल उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कर्म योगी स्री योगी आधित्यनाद जी धार्पी जनता पार्टी के राष्ट्र अध्यक्ष हम सब के मारदर्शक स्रिमान जेपी नड्डा जी उपमुक्य मंत्री भाई केश्व पुर्द मौरिय जी दिनेश शर्मा जी केंद्र में मंत्री परिशत के मेरे साथी महेंतर नराज पांडे जी उत्तर प्रदेश भारतिय जनता पार्टी के द्देख्ष पुज्य संतगण और मेरे प्यारे काशी वासी और देश विजेश से इस अवसर के साक्षी बन रहे सभी स्रद्धालों सातिगण काशी के सभी बन्दूओं के साथ बाबा विश्वनात के चर्णों में हम शीष नवावत है माता अन्पुना के चरणन का बार बार बंदन करत है अभी मैं बाबा के साथ साथ नगर कोतवाल काल वहरव जी के दर्शन करके ही आ रहा हूं देश वास्यों के लिए उनका आशिरवार लेकर आ रहा हूं काशी मैं कुछ भी खास हो कुछ भी नया हो तो सबसे पहले उनसे पूछना आवशक है मैं काशी के कोतवाल के चरणों मैं भी प्रनाम करता हूं गंगा तरंग रमनीय जटा कलापं गौरी निरंतर विपूशित वामभागं नारायन प्रिय मनंग मदापहारं वारानती पुर्पतिम भजविश्वनाथं हम बाबा विश्वना दर्बार से देश दुनिया के उनस्त्रधालू जनन के प्रनाम करता है जो अपने अपने स्थान से इस महा यग्य के साक्ची बनत होन हम आप सब कासी वासी लोगन के प्रनाम करता है जिनके सयोग से इस शुबगड़ी आयल हो रदाए गदगद हो मन अहलादित हो आप सब लोगन के बहुत बहुत बधायो साथियों हमारे पुराणों में कहा गया है कि जैसे ही कोई काशी में प्रवेश करता है सारे बंधनों से मुक्त हो जाता है भगवान विश्विश्वर का अशिरवात एक अलोग की कुर्जा यहां आते ही हमारे अंतर आतमा को जागरत कर देती है और आज आज तो इस चीर चैतन्य काशी की चैतना में एक अलग ही स्पंदन है आज आदी काशी की अलोग किक्ता में एक अलग ही आभा है आज शास्वत बनारस के संकल्पों में एक अलग ही सामर्थ दिख रहा है हमने सास्त्रों में सुना है जब भी कोई पुन्य अवसर होता है तो सारे तिर्थ सारी देविय शक्तियां बनारस में बाबा के पास उपस्तिद हो जाती है कुछ वैसा ही अनुफाव आज मुझे बाबा के दरबार में आकर हो रहा है ऐसा लग रहा है कि हमारा पूरा चेतन ब्रमान इससे जुड़ा हुआ है वैसे तो अपनी माया का विस्तार बाबा ही जाने लेकिन जहां तक हमारी मान भी ये द्रस्ति जाती है विश्वनात धाम के इस पवित्र आयोजन के इसे समय पर पूरा इस समय पूरा विश्व जुड़ा हुआ है साथियों आज भगवान शीव का पुरिय दिन सुमवार है आज विक्रम संवत दोहजार अठतर मार्ग शिष्षुक्लपक्ष दसमी तिथी एक नया इतिहास रत रही है और हमारा सोभाग्य है कि हम इस तिथी के साक्षी बन रहे है आज विश्वनाध्धाम अकल्प नियग अनंत उर्जा से भरा हुआ है उसका वैभाव विस्तार ले रहा है इसकी विशेष्था आसमान छू रही है यहां आसपास जो अनेक प्राचिन मंदिर लुप्त हो गए थे उन्हें भी पुनस्थापित किया जा चुका है बाबा अपने भक्तों की सद्यों की सेवा से पसंद हुए हैं इसलिए उन्हों ने आज के दिन का हमें आशिर्वाद दिया है विश्वनाद धाम का एक पुरा नया परिशर एक भव्य भवन भर नहीं है यह प्रतीक है हमारे भारत की स्तनातन संस्क्रिपी का यह प्रतीक है हमारी आज्जात्मिक आत्मा का यह प्रतीक है भारत की प्राचिंता का परंपराओं का भारत की उर्जा का गतिशिल्टा का आप यहाँ जब आएंगे तो केवल आस्था के ही दर्शन होंगे ऐसा नहीं है आपको यहाँ अपने अतीत के गवरव का एहसाद भी होगा कैसे प्राचिंता और नमिंता एक साथ सजीव हो रही है कैसे पुरातन की प्रेनाएं भविश्य को दिशा दे रही है इसके साक्षा दर्शम विश्वनात धाम परिसर में हम कर रहे हैं साथ्यों जो मां गंगा उत्तर वहिनी होकर बाबा के पाउं पखारने काशी आती है वो मां गंगा भी आज बहुत प्रसन्न होगी अब जब हम भगवान विश्वनात के चरणों में प्रणाम करेंगे ध्यान लगाएंगे तो मां गंगा को स्पर्श करती हुई हवा हमें स्नेह देगी हमें आशिरवाद की और जब मां गंगा उन्मुक्त होगी प्रथन्न होगी तो बाबा के ध्यान में हम गंग तरंगों की कलकल गंग तरंगों की कलकल का दैब्य अनुभव भी कर सकेंगे बाबा विश्वनात सबके हैं मां गंगा सबकी हैं उनका अशिरवाद सबके लिए हैं लेकिन समय और परिस्थितियों के चलते बाबा और मां गंगा की सेवा की ये सुलत्ता मुश्किल हो चली यहां हर कोई आना चाहता था लेकिन रास्तों और जगर की कमी हो गए थी बुजुर्गों के लिए दिव्यांगों के लिए यहां आने में बहुत कठिना ही होती थी लेकिन अब विश्वनात धाम परियोजना के पूरा होने से यहां हर किसी के लिए पहुँचना सुगम हो गया है हमारे दिव्यांग भाई बहन बुजुर्ग माता पिता सीधे बोर से जेटी तक आएंगे जेटी से घार तक आने के लिए भी एसकेलेटर लगाए गए हैं वहां से जीधे मंदिर तक आ सकेंगे संकरे रास्तों की वज़ज़ से दर्शन के लिए जो घटों का गंटों तक का इंतजार करना पड़ा था जो परिशानी होती थी भो भी अब कम होगी पहले यहां जो मंदिर छेत्र केवल केवल तीन हजार वर्ग फीट में था वो अब करीब करीब पांच लाख वर्ग फीट का हो गया अम मंदीर और मंदीर परिशर में पच्चास साथ सत्तर हजार सद्दालू आ सकते हैं यानि पहले मा गंगा का दर्शन स्दार और वहां से सीधे विश्वना धाम यही तो है हर हर महादेश साथियों जब मैं बनारस आया था तो एक विश्वास लेकर आया था विश्वास अपने से जादा बनारस के लोगों पर था आप पर था आज हिसाब किताब का समय नहीं है लेकिन मुझे याद है तब कुछ लोग कुछ ऐसे लोग भी थे जो बनारस के लोगों पर संदेह करते थे कैसे होगा होगा ही नहीं यहां तो ऐसे ही चलता है कि मोदी जी जैसे बहुत आके गए मुझे आसेरे होता था कि बनारस के लिए ऐसी यह धारनाएं बना ली गई थे ऐसे तर्क दिये जाने लगे थे यह जड़ता बनारस की नहीं थी हो भी नहीं सकती थी थोड़ी बहुत राजनीती थी थोड़ा बहुत कुछ लोगों का निजी स्वार इसलिए बनारस पर आरोप लगाए जा रहे थे लेकिन काशी तो काशी है काशी तो अभी नाशी है काशी में एक ही सरकार है जिनके हाथों में डमरू है उनकी सरकार है जहां गंजा अपनी धारा बदल कर बहती हो उसकाशी को भला कौन रोग सकता है काशी खंड में भगवान संकर ने खुद कहा है बिना मम प्रसादम भई कह काशी प्रती प्रद्युत्ते अर्थात बिना मेरी प्रसंदता के काशी में कौन आ सकता है कौन इसका सेवन कर सकता है काशी में महदेव की इच्छा के बिना न कोई आता है और न यहां उनकी इच्छा के बिना कुछ होता है यहां जो कुछ होता है महदेव की इच्छा से होता है यह जो कुछ भी हुआ है महदेव ने ही किया है यी विश्वनाद्धाम तब बाबा आपन आशिरवाते बने ले हुएं उनकर इच्छा की मिना का कोई पत्ता हिल सकेला कोई कितना बड़ा हुए तो अपने घरे कहो ये उब बुले ये तबे कोई आ सकेला कुछ कर सकेला साथियों बाबा के साथ अगर किसी और का योगदान है तो वो बाबा के गणों का है बाबा के गण यानी हमारे सारे काशिवासी सारे काशिवासी जो खुद महदेव के ही रूप है जब भी बाबा को अपनी शक्ती अनुभव करानी होती है वो काशी वासियों का माध्यम ही बना देते हैं फिर काशी करती है और दुनिया देखती है इदम शिवाए इदम नमम इदम शिवाए इदम नमम भाई और बहनों मैं आज अपने हर उस्रमिक भाई बहनों का भी आभार व्यक्त करना चाहता हूं जिसका पसीना इस भव्य परिसर के निर्माण में बहा है कोरोना के इस विप्रित्काल में भी उन्होंने यहां पर काम रुकने नहीं दिया मुझे अभी अपने इस त्रमिक साथियों से मिलने का आउसर मिला उनके आशिर्वार लेने का सौभाग मिला हमारे कारिगर हमारे सिविल एंजिनिंग से जुड़े लोग प्रशासन के लोग वो परिवार जिनके यहां घर हुआ करते थे मैं सभी का अभिनंदन करता हूं और इन सब के साथ मेयूपी सरकार हमारे कर्मयोगी मुख्यमंत्री योगी आदितिनाजी का भी और उनकी पूरी तीम का भी अभिनंदन करता हूं जिन्होंने काशी विश्वन धाम परियोजना को पूरा करने के लिए दिन रात एक कर दिया साथियों हमारी इस वारणसी ने यूगों को जिया है इतिहास को बनते बिगडते देखा है कितने ही काल खंड आये गए कितनी ही सल्तनते उठी और मिट्टी में मिल गई फिर भी बनारस बना हुआ है बनारस अपना रस बिखेर रहा है बाबा का एधाम साच्वत ही नहीं रहा है इसके सौंदर्य ने भी हमेशा सौंसार को अस्षर चकीत और आकर्शित किया है हमारे पुरारों में प्राकृतिक आभा से घिरी कासी से कासी के ऐसे ही दिव्य स्वरूप का वर्णन किया गया है अगर हम गरंधों को देखेंगे शास्त्रों को देखेंगे इतिहासकारों ने भी व्रुक्षाओं, सरोवरों, तालाबों से गिरी काशिके अद्बूत सरुप का बखान किया है लेकिन समय कभी एक जैसा नहीं रहता आतताईयों ने इस नगरी पर अक्रमन किये इसे द्वस्त करने के प्रयास किये और अंजेब के अत्याचार उसके आतन का इतिहाद साशी है जिसने सब्विता को तलवार के बल पर बदलने की कोशिश की जिसने संस्कृती को कटरता से कुचलने की कोशिश की लेकिन इस देश की मिट्टी बापी दुनिया से कुछ अलग है यहां अगर आउरंग जेब आता है तो सिवाजी भी उठ खड़े होते हैं अगर अगर कोई सालार मसुद इदर बढ़ता है तो राजा सुहल देव जैसे बीर योद्धा उसे हमारी एक्तागी ताकत का एसांस करा देते हैं और अंगरी जों के दौर में भी वारन हैस्टिंग का क्या हाल काशी के लोगों ने किया था यह तो काशी के लोग समय समय पर बोलते रहते हैं और काशी की जुबान पर निकलता है गोडे पर होदा और गोडे पर होदा और हाथी पर जिन जान लेकर भागल बार इन हस्टिंग साथियों आज समय का चक्र देखिए आतं के वो परियाए इतिहास के काले पन्नों तक सिमट कर रह गए है और मेरी काशी मेरी काशी आगे बढ़ रही है अपने गवरव को फिर से नई भव्वता दे रही है साथियों काशी के बारे में मैं जितना बोलता हूं उतना डूबता जाता हूं उतना ही भावुख हो जाता हूं काशी सब्दों का विशे नहीं है काशी संबेदनाओं की स्रिष्टी है काशी वो है जहां जागरूती ही जीवन है काशी वो है जहां मृत्यू भी मंगल है काशी वो है जहां सत्य ही समस्कार है काशी वो है जहां प्रेम ही परंपरा है हाई यो भनो हमारे सास्त्रों ने भी काशी की महिमा गाते और गाते हुए आखिर में आखिर मैं क्या कहा नेती नेती ही कहा है यानि जो कहा उतना ही नहीं है उससे भी आगे कितना कुछ है हमारे सास्त्रों ने कहा है सीवं ज्यायन इति ब्रयोग शीवह शब्दार्त चिंत का है अर्था शीव शब्द का चिंतन करने वाले लोग शीव को ही ज्ञान कहते हैं इसलिए ये काशी शीव मही है ये काशी ज्ञान मही है और इसलिए ज्ञान, शोद, अनुसंधान ये काशी और भारत के लिए स्वाभाविक निश्ठा रहे हैं बगवान शीव ने स्वयम कहा है सर्वक्षेत्रेशु भूपृष्टे कासी खेत्रम्च मेवपू अर्थात धर्ती के सभी खेत्रों में कासी शाक्षात मेरा ही शदीर है इसलिए यहां का पत्थर यहां का हर पत्थर शंकर है इसलिए हम अपनी कासी को सजीव मानते हैं और इसी भाव से हमें अपने देश के कनकन में मात्रु भाव का बोध होता है हमारे सास्त्रों का वाक्य है द्रसते सवर्ग सरवे है काश्यम विश्वेश्वरत तथा यानि काशी में सरवत्र हर जीव में भगवान विश्वेश्वर के ही दर्शन होते हैं इसलिए काशी जीवत्व को सीधे सीवत्व से जोड़ती है हमारे रुश्यों ने भी कहा है विश्वेश्वम शरणम याया समे बुद्धी प्रदाश्यति अर्खात भगवान विश्वेश्वर की शरण में आने पर समबुद्धी व्याप्त हो जाती है बनारस बोडगर है जहां से जगदगुरु संगराचारिय को स्रीदोम राजा की पवित्रता से प्रेणा मिली उन्होंने देश को एक्ता के सुत्र में बांधने का संकल पलिया यह वो जगह है जहां बहां बगवान संकर की प्रेणा से गोष्वामी तुलसिदाज जी ने राम चरीद मानत जैसे अलवकिक रचना आती यहीं की धरती सारनाथ में बगवान बुद्ध का बोध संसार के लिए प्रगट हुआ समाज सुधार के लिए कभिरदाज जैसे मनी सी यहां प्रकट हुए समाज को जोड़ने की जरुरत थी तो संत रहिदाज जी की भक्ती की शक्ति का केंद्र भी यह काशी बने यह काशी अहिंसा और तब की प्रतिबूर्ती चार जैन तिर्थरंकरों की धरती है राजा हरिष्टनत की सत्य निस्टा से लेकर वलभाचारिया और रामानंजी के ज्यान तक चैतन्य महा प्रभू और समर्त राम गुरू गुरू रामदास के ज़ेकर स्वामी विवेक अनौन और मदन मौन मालविया तक कितने ही रुष्यों और आचारियों का समन्द कासी की पवित्र धर्ती से रहा है शत्रपती सिवाज महाराद ने इहां प्रेणा पाई राणी लक्ष्मिबाई से लेकर चंदल से कराजा तक कितने ही सेनानियों की कर्म भूमी जन्म भूमी काशी रही है भारत इंदु हरिचंद्र जैसंकर पसार मुंसी प्रेमचन पंडित रविशंकर और बिस्मिल्ला खान जैसी प्रतिभाएं इस इस मरण को कहां तक लेते जाएं कितना कहते जाएं भंडार भरापड़ा जीतर काशी अनंत है वैसे ही काशी का योगदान भी अनंत है काशी के विकास में इन अनंत पुन्य आत्माओं की उर्जा शामील है इस विकास में भारत की अनंत परंपराओं की ब्राशत सामील है इसलिए हर मत मतांतर के लोग हर भाशा वर्गे के लोग यहां आते हैं तो यहां से अपना जुडाव मैसूस करते हैं साथियों काशी हमारे भारत की सांस्कृतिक आध्यात्मिक राजधानी तो है यह भारत की आत्मा का एक जीवन्त अवतार भी है आप देखिए पूरव और उत्तर को जोड़ती हुई यूपी में बसी ये काशी यहां विश्वनाद मंदिर को थोड़ा गया तो मंदिर का पुनर्म माता हल्याबाई होलकर ने करवाया जिनकी जन्वभूमी महराज का थी जिनकी कर्मभूमी इंदोर महाश्वर और अने छित्रों में थी उन्हें माता हल्याबाई होलकर को आज मैं इस अवसर पर नमन करता हूँ दो सो ड्हाई सो साल पहले उन्होंने कासी के लिए इतना कुछ किया तब के बाद कासी के लिए इतना काम अब हुआ है साध्यों बाबा विश्वनार मंदिर की आभा बढ़ाने के लिए पंजाब से महराजा रंजित्सी ने 23 मन सोना चड़ाया था इसके सीखर पर सोना मढ़भाया था पंजाब से पुझ्य गुरु नानक देव जी भी काशी आये थे यहां सत्संग किया था दूसरे सीख गुरुओं का भी काशी से विशेश रिस्ता रहा था पंजाब के लोगों ने काशी के पुनर्ण मिर्वान के लिए दिल खोल कर दान दिया था पूरब में बंगाल की रानी भवानी ने बनारस के विकास के लिए अपना सब कुछ अर्पन किया बैसूर और दूसरे दक्षिन भारती राजाओं का भी बनारस के लिए बहुत बड़ा योगदान रहा है एक ऐसा चाहर है जहां आपको उत्तर तक्षिन नेपाली लगबग हर तरह की सैली के मंदीर दिख जाएंगे विश्वनात मंदीर इसी आध्व्यात्मिक चेतना का केंदर रहा है अरबी विश्वनात धाम परिशर अपने भग्व रूप में इस चेतना को और उरजादेगा साथियों पर भारत के लोगों की काशी के प्रति आस्था दक्षिन भारत का काशी पर और काशी का दक्षिन भारत पर प्रभाव हम सब भली भाती जानते हैं एक ग्रंथ में लिखा है, तेनो पया थेन, कदा चनात, वारानसिम, पाप निवारन, आवादी वाणी बलीना, सविश्यन विलोक के लिला वासरे विलिपता, कन्नर भासा में कहा गया है, यानि, जब सद्गुरु मादभाचारे जी, अपने शिश्यों के साथ चल रहे थे, तो उन्होंने कहा था, कि काशी के विश्वनात, पाप का निवारन करते हैं, उन्होंने अपने शिश्यों को काशी के वहिभव, और उसकी महमा के बारे में भी समझाये, साथियों, सदियों पहले कि ये भावना निरंतर चली आ रही है, मा कही शुबरमनिम भारती, काशी प्रवास ने जिनके जीवन की दिशा बदल दी, उन्होंने एक जगह लिखा है, तमील में लिखा है, काशी नगर पुलवर, पेसुम उरईदान, काशी इल के पदर कोर, खरुवी सेवों, यानि काशी नगरी के संत कवी का भाशां, काशी पुरमनिम सुनने का साधन बनाएंगे, काशी से निकला हर संदेश ही इतना व्यापक है, कि देश की दिशा बदल देता है, वैसे मैं एक बात और कहूँगा, मेरा पुराना अनुभव है, हमारे घाट पर रहने वाले, नाव चलाने वाले, कई बनारिशी साथी तो, और आपने भी कभी अनुभव किया होगा, तमील, कंड़ा, एलूगू, मलियालम, इतनी फराटेदार परिगे से बोलते हैं, कि लगता है कि कहीं केरवा, तमीला अड़ुया, कंड़ा तो नहीं आ गई अब, इतना बढ़िया बोलते हैं, साथियों, भारत की हजारों सालों की उर्जा, ऐसे ही तो सुरक्षित रही है, समरक्षित रही है, जब अलग-अलग स्थानों के खेत्रों के सुत्र से जूड़ते हैं, तो भारत, एक भारत, फ्रेश भारत के रुप में जागरत होता है, इसलिए हमें सवराष्टे सोमनाथम से लेकर अयोध्या मतुरा माया कासी कांचिय बंतिका का हर दिन स्वरन करना सिखाया जाता है, हमारी यहां तो द्वादस जोतिलिंगों के स्वरन का ही फल बताया गया है, तस्य तस्य फल प्राप्ति ही, भविश्यती न संसया, यानि सोमनाथ से लेकर विश्वनाथ तक द्वादस जोतिलिंगों का स्वरन करने से हर संकल पसिद्ध हो जाता है, इसमें कोई संसयी नहीं है, यह संसय इसलिए नहीं है, क्योंकि इस मरण के बहाने पुरे भारत का भाव एक जूट हो जाता है, और जब भारत का भाव आ जाए, तो संसय कहां रह जाता है, असंभव क्या बचता है, साथियों, यह भी सिर्फ संयोग नहीं है, कि जब भी कासी ने करवट ली है, कुछ नया किया है, देश का भाग्य भी बढ़ रहा है, बीटे साथ वर्षों से, कासी में चल रहा विकास का महा यग्य, आज एक नई उर्जा को फ्राप्त कर रहा है, कासी विश्वनाद धाम का लोकारपन, भारत को एक निरनायक दिशा देगा, एक उजवल भविश्य की तरब ले जाएगा, यह परिसर साक्षी है, हमारे सामर्थकां, हमारे कर्तव्यकां, अगर सोच लिया जाए, ठान लिया जाए, तो असंभव कुछ भी नहीं है, हर भारत वासी की भुजाओं में वो बल है, हर भारत वासी की भुजाओं में वो बल है, जो अकलपनिये को साकार कर देता है, हम तब जानते हैं, हम तपच्या जानते हैं, देश के लिए दिन रात खपना जानते हैं चुनोती कितनी ही बड़ी क्यों न हो, हम भार के मिलकर उसे परास्त करकते हैं विनाज करने वालों की शक्ती, कभी भारत की शक्ती और भारत की भक्ती से बड़ी नहीं हो सकती याद रखिये, जैसी द्रस्ती से हम खुद को देखेंगे, वैसी ही द्रस्ती से विश्व भी हमें देखेगा मुझे खुशी है कि सद्यों की गुलामी ने हम पर जो प्रभाव डाला था, जिस हिंद भावना से भारत को भर दिया गया था अब आज का भारत उससे बहार निकल रहा है, आज का भारत सिर्फ सोमनाथ मंदीर का सौंदरी करन ही नहीं करता, बलकि समंदर में हजारों किलोमिटर आप्टिकल फाइबर भी बिशा रहा है आज का भारत सिर्फ बाबा केदारनाद मंदीर का जिर्णोरदार ही नहीं कर रहा, बलकि अपने दमखंपर अंतरिक्ष में भारतियों को भेजने की तयारी में जुटा है आज का भारत सिर्फ अयोद्धा में प्रबूर सिराम का मंदिरी नहीं बना रहा बल्कि देश के हर जीले में मेडिकल कॉलेज भी बना रहा आज का भारत शुर्प बाबा विश्वनाद धाम को बव्य रूप भी नहीं दे रहा बलकि गरीब के लिए करोड़ों पक्के घर भी बना रहा है साथ क्यों नए भारत में अपनी संस्कृति का गर्व भी है और अपने सामर्थ पर उतना ही भरोसावाई है नए भारत में विरास्ट भी है और विकास भी है आप देखिए अलोध्या से जरगपूर आना जाना आसान बनाने के लिए राम जनम की मार का निर्मान हो रहा है आज भगवान राम से जुड़े स्थानों को रामायन सर्किट से जुड़ा जा रहा है और साथ ही रामायन ट्रेन चलाई जा रही है बुद्ध सर्किट पर ही काम हो रहा है तो साथ ही कुशी नगर में इंट्रनेस्लों एरपोर्ट भी बनाया गया है करतारपुर साब कोरिडोर का निर्मान किया गया है तो वहीं हेमकुन साहिब जी के दर्सन आसान बनाने के लिए रौप्वे बनाने की भी तैयारी है उत्राखन में चार धाम सडक महापरियोजना पर भी तेजी से काम जा रही है बगवान विठ्थल के करोडों भक्तों के आसिवात से सिरी संत ज्यानेश्वर महाराज पाल की मार्ग और संत तुकाराम महाराज पाल की मार्ग का भी काम अभी कुछ हफ्ते पहले शुरू हो चुका है साथियों केरला में गुरु वायूर मंदीर हो या तमिल माडू में कांची पुरम वेलंकानी तिलंगना का जोगुलांबा देवी मंदीर हो या फिर बंगाल का बेलूर मठ गुजरात में द्वारकाजी हो या फिर अनुना चल्प्रदेश का परश्वराम कुण देश के अलग-अलग राज्यों में हमार यास्ता और संस्कृति से जुड़े ऐसे अनेकों प्रवित्र स्थानों पर पूरे भक्ति भाव से काम किया गया है काम चल रहा है भाई और भेनों आज का भारत अपनी खोई हुई विरासत तो फिर से संजो रहा है यहां काशी में तो माता अन्पुर्णा खुद विराती है मुझे खुशी है कि काशी से चुराई गई माउन अन्पुर्णा की प्रतीमा एक शताब्दी के इंतजार के बार सो साल के बार अब फिर से काशी में स्थापित की जा चुकी है माता अन्पुर्णा की कृपा से कुरोना के कठीन सबाय में देश ने अपने अन्पुर्णार खोल दिये कोई गरीब भूखा न सोये इसका ध्यान रखा मुप्त राशन का इंतजाम किया साथियों जब भी हम बगवान के दर्षन करते हैं मंदीर आते हैं कई बार इस्वर से कुछ मांगते हैं कुछ संकल्प लेकर भी जाते हैं मेरे लिए तो जनता जनारदन इश्वर का रूप है मेरे लिए हर भात बासी इश्वर का ही आउश है जैसे सब लोग भगवान के पाँज जा करके मांगते हैं ज़म मैं आपको भगवान मानता हूँ जनता जनारदन को इश्वर का रूप मानता हूँ तो मैं आज आप से कुछ मांगना चाहता हूँ, मैं आप से कुछ मांगता हूँ, मैं आप से अपने लिए नहीं, हमारे देश के लिए तीन संकल्प चाहता हूँ, भूल मत जाना, तीन संकल्प चाहता हूँ, और बाबा की पवितर धरती से मांग रहा हूँ, पहला स्वच्छता, दूसरा स्रजन, और तीसरा आत्म निर्भर भारत के लिए निरंतर प्रयाद। स्वच्छता, जीवन शैली होती है, स्वच्छता, अनुशाशन होती है, यह अपने साथ कर्टग्यों की एक बहुत बड़ी संखला लेकर आती है, भारत चाहे जितना ही विकास करे, स्वच्छ नहीं रहेगा, तो हमारे लिए आगे बढ़ पाना मुश्किल होगा। इस दिशा में हमने बहुत कुछ किया है, लिएक हमें अपने प्रयासों को और बढ़ाने होंगे। कर्टग्य की भावना से भरा आपका एक चोटा सा प्रयास, देश की बहुत मदद करेगा। यहां बनारस में भी शहर में घाटों पर स्वच्छता को हमें एक नए स्थर को लेकर जाना है। गंगा जी की स्वच्छता के लिए उत्राखन से लेकर बंगाल तक कितने ही प्रयास चल रहे हैं। नमामी गंग्या भियान के सफलता बनी रहे, इसके लिए हमें सजग होकर काम करते रहना होगा। साथियों, गुलामी के लंबे कालखंडे, हम भारतियों का आत्मविश्वास ऐसा तोड़ा कि हम अपने ही स्रजन पर विश्वास खो बैठे। आज हजानों वर्ष पुरानी इस कासी से मैं हर देश वासी का आवान करता हूँ। पूरे आत्मविश्वास से स्रजन किरिए इनोवेट करिए, इनोवेटिव तरीके से करिए। जब भारत का युवा कोरोना के इस मुश्चिल काल में सेंकडो स्टार्टप बना सकता है। इतनी चुनवतियों के बीच चालिस से जादा युनिकॉन मरा सकता है। वो भी यह दिखाता है कुछ भी कर सकता है। अब सोचिए एक युनिकॉन याने स्टार्टप करीब करीब साथ साथ हजार करोडर रप्रियस से भी जादा का है। और पिछले एक डेड़ साल में बना है। इतने कम समय में है। यह अभूत्पुर्वा है। हर भारतवासी जहां भी है। जिस भी खेत्र में है। देश के लिए कुछ नया करने का प्रयास करेगा। तभी नए मार्ग मिलेंगे। नए मार्ग बनेंगे। और हर नई मंजील पाकर रहेंगे। भाई और भेनों तीसरा एक संकल्प जो आज हमें लेना है। वो है आत्म निर्भर भारत के लिए अपने प्रयास बढ़ाने का। यह आजादी का अमरित काल है। हम आजादी के 75 साल में हैं। जब भारत 100 साल की आजादी का समारो बनाएगा। तब का भारत कैसा होगा। इसके लिए हमें अभी से काम करना होगा। और इसके लिए जरूरी है, हमारा आत्म निर्भर होना। जब हम देश पे बनी चीजों पर गर्व करेंगे। जब हम लोकल के लिए वोकल होंगे। जब हम ऐसी चीजों को खरीजेंगे जिसे बनाने में किसी भारतिय का पसीना बहा हो तो इस अभियान को मदद करेंगे अमरिक काल में भारत 130 करोर देश वाजियों के प्रयासों से सबके प्रयासों से आगे बढ़ रहा है महदेव की कुपा से हर भारत वाजिय के प्रयास से हम आत्म निर्भर भारत का सपना सच होता देखेंगे इसी विश्वास के साथ मैं बाबा विश्वनाद के माता अन्पुर्णा के काशी कोतमाल के और सभी देविद्येवताओं के चर्णों में एक बार फीर प्रणाम करता हूँ इतनी बड़ी तादाद में पधारे हैं यह हमारे लिए मुझ जैसे सामान्य नागरिक के लिए यह सवभाग्य की पल है मैं सभी संतों का सभी पुझ्य महत्माओं का सर जुका करके रदय से अभिनदन करता हूँ प्रणाम करता हूँ मैं आज सभी कासिवाचियों को देश वाचियों को फिर से बठाई देता हूँ बहुत बहुत शुब कामनाई देता हूँ हर हर महादे हर हर महादे हर हर महादे बहुत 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 लीग